सर हमारा चैप्टर था set off and carry forward. Set off और carry forward का मतलब क्या होता है कि आप इनकम को एक हेड के इनकम या एक सोर्स से इनकम के आपस में माइनस, अगर मान लो मेरी सैलरी से इनकम है और हाउस प्रॉपर्टी से लॉस है, तो अगर उन दोनों को आपस में माइनस करके नेट में गवर्नमेंट को जो पेड करेंगे उसे बोलते हैं setoff ऑफ इनकम। लेकिन अगर मान लेते हैं कि सैलरी से मेरी 5 लाख रुपए की इनकम है, हाउस प्रॉपर्टी से मेरा 6 लाख का लॉस है, तो 1 लाख तो अभी भी मैं माइनस में, तो इस 1 लाख को अगर आगे ले जाएंगे तो उसे क्या बोलेंगे, carry forward. तो यहां पे हमने क्या देखा, setoff और carry forward. इसके बाद हम देखते हैं सर, सर इसके अंदर हमने अब हमें समझना है मेन इस वीडियो में क्या, इस वाले पॉइंट में क्या देखेंगे, हेड्स ऑफ इनकम और सोर्स ऑफ इनकम में क्या डिफरेंस है। सर हेड्स ऑफ इनकम हमारे 5 ही होते हैं, सोर्स ऑफ इनकम अनलिमिटेड हो सकते हैं। जैसे यहाँ पे मेरा बिजनेस है, बिजनेस के अंदर मेरा एजुकेशन का भी बिजनेस है, शेयर मार्केट का बिजनेस है, क्लॉथ का बिजनेस है, स्टील का बिजनेस, तो हेड तो एक ही हुआ, लेकिन इसके सोर्स कितने हो गए, बहुत सारे। तो सोर्स ऑफ इनकम, जैसे मैंने बोला मेरा एजुकेशन से लाख रुपए का फायदा है और बिजनेस से 50,000 का, इन दोनों को माइनस करके मुझे टैक्स देने की लाइबिलिटी बनती है किस पे, 50,000 पे। तो इसे कहते हैं हम इंट्रा हेड setoff. तो इसके अंदर हमें क्या समझ में आया, intra head setoff. Sir ऐसे ही हमारा क्या हो गया, सैलरी इनकम है, एचपी इनकम है, कैपिटल गेन, पीजीबीपी, तो ये हेड्स हैं। अगर एक हेड दूसरे हेड से माइनस प्लस हो रहा है तो इस तरीके को बोलते हैं इंटर हेड setoff. तो sir intra head setoff क्या होता है, वो setoff जो कि सेम हेड के अंदर हो और इंटर हेड एक दूसरे हेड के अलग अलग हो। इसके बाद सर सेक्शन 70 और 71, 70 कहता है इंट्रा हेड, 71 कहता है इंटर हेड। ये तो पता ही चल गया, लेकिन इसके कुछ रूल हैं। क्या कहता है setoff और carry forward के रूल के वंस आप करंट ईयर के अंदर ड्यूरिंग द ईयर पहले आप इंट्रा हेड करेंगे, फिर आप करेंगे इंटर हेड, अगर बैलेंस बचता है तो क्या करेंगे आप, carry forward. लेकिन इसका एक एक्सेप्शन भी कह लो, कुछ भी कह लो, एक बार लॉस carry forward हो गया तो वो फिर सेम हेड से ही क्या होगा हमारा setoff हो जाएगा। ठीक है, यहां तक बात समझ में आई आपको। इसके बाद हम देखते हैं, कई बार कुछ कहते हैं कि भैया हम लॉस को मान लेते हैं, एग्जाम्पल ध्यान से सुनिएगा, मान लो मेरा हाउस प्रॉपर्टी से लॉस है 5 लाख का और एक बिजनेस से मेरा प्रॉफिट है 6 लाख का। मैंने कहा कि सर मेरा बिजनेस का प्रॉफिट है कितना, बिजनेस का प्रॉफिट कितना है 6 लाख, या मैं मान लेता हूं बिजनेस का प्रॉफिट 4 लाख है, मैं लिख ही देता हूं। एग्जाम्पल देख लीजिए, एक एग्जाम्पल याद आ रहा है तो लिख लेते हैं। चलिए सर एग्जाम्पल क्या है सर, मेरा बिजनेस बिजनेस से सर प्रॉफिट जो है ना वो मेरा है चार लाख और एचपी से लॉस है, मान लेते हैं एचपी से लॉस है पाँच लाख, एचपी से लॉस है पाँच लाख का। अब मेरा मन करता है कि मैं बिजनेस के इनकम के ऊपर पूरा टैक्स दे दूँ और इस पूरे लॉस को मैं carry forward कर दूँ। लॉ क्या कहता है पता है कि आपको करंट ईयर में setoff करने का प्रोविजन था, अगर आपने करंट ईयर में setoff नहीं किया तो चलो मान लेते हैं गलती हो गया, अगले साल जब इनकम होगा तो सिर्फ आपका carry forward लॉस जो करंट ईयर में एक्चुअल पोजीशन माना जा रहा है वही माना जाएगा। अगर करंट ईयर में setoff करते तो कितना लॉस carry forward हो पाता? तो सिर्फ एक लाख आपको एडजस्ट नेक्स्ट ईयर में करने दिया जाएगा, यानी आपकी मर्जी से नहीं करने दिया जाएगा। समझ में आई बात आपकी? ठीक है कि अगर आपका लॉस हुआ तो उसको किस तरीके से हम क्या करेंगे, setoff करके, यानी आपकी मर्जी है। चलिए आपने बोला सर हम टैक्स दे रहे हैं, अच्छी बात है, लेकिन आप ऐसे भी मत करिए इस लॉस को carry forward अगली बार करेंगे, गवर्नमेंट उसके हिसाब से चलेगा। चलिए एक और एग्जांपल देख लेते हैं। क्या? हाँ, बिजनेस और जैसे अभी कर रहे हैं। हाँ तो पहले इंट्रा है ही नहीं, अगर लॉ क्या कहता है पहले इंट्रा, अगर इंट्रा है ही नहीं तो फिर इंटर पे जाओ, ठीक है ना, सिंपल सी बात है। सर इसके बाद हमने कुछ एग्जाम्पल देखा और इस एग्जाम्पल के साथ हमने इसको खत्म कर लिया। कोई डाउट है तो आप पूछ सकते हैं इंट्रा हेड और इंटर हेड का, बताइए कोई डाउट?